नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि योग गुरु रामदेव बाबा ने एक बार फिर बड़ा बयान दे दिया है, जहां पर उन्होंने राम मंदिर का जिक्र करके विपक्ष को लताड़ा, तो वहीं विपक्ष द्वारा प्रधानमंत्री Narendra Modi को लेकर की गई टिप्पणियां और जिस तरीके के बयान देते हैं उस पर भी उन्होंने अपनी राय रखी और साफ तौर पर कहा कि विपक्ष अगर इसी तरीके से बौखलाता रहेगा, विपक्ष अगर इसी तरीके से करता रहेगा तो प्रधानमंत्री Narendra Modi का जो 400 सीटों का लक्ष्य है वो जरूर पूरा हो जाएगा। इस दौरान राम मंदिर का भी उन्होंने जिक्र किया, असदुद्दीन owaisi पर भी उन्होंने जमकर निशाना साधा, Rahul Gandhi की न्याय यात्रा पर भी उन्होंने काफी कुछ कहा है। क्या है पूरा माजरा, कहां कहां उन्होंने ये बातें और क्या कुछ उन्होंने पॉइंट वाइज कहा है, विस्तार से समझिए। तो आपको बता दें कि डब्ल्यू I T T के सत्ता सम्मेलन में योग गुरु बाबा रामदेव ने ए I am I am के सांसद असदुद्दीन owaisi को लेकर बड़ा बयान दे दिया। उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि owaisi जितना उल्टा बोलते हैं उतना प्रधानमंत्री Narendra Modi जी को फायदा होता है। Politics में उन्हें यानी owaisi को BJP की बी टीम कहा जाता है। ये मैं नहीं कह रहा, वो जितना उल्टा बोलते हैं उतना पीएम Modi जी को फायदा होता है। यही नहीं, राम मंदिर को लेकर भी उन्होंने जमकर जो है विपक्ष को लताड़ लगाई। उन्होंने कहा कि जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं है। ये राजनीतिक दृष्टि के नारे जो है हो सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों द्वारा राम मंदिर का विरोध करना बिल्कुल भी सही नहीं है। दरअसल एक देश एक कानून के सवाल पर भी स्वामी रामदेव ने अपने तरफ से बयान जारी किया। अपने तरफ से उन्होंने इस पर भी अपना मत रखा, जहां उन्होंने ये कहा कि एक देश में एक कानून होना ही चाहिए, ये हमारे संविधान की मूल भावना है। यूसीसी की शुरुआत उत्तराखंड से हुई, ये अच्छी बात है और उम्मीद है कि आने वाले दिनों में और भी राज्य इस पर काम करेंगे। देश से बड़ा कुछ नहीं हो सकता। इस मुद्दे का owaisi विरोध करते रहे। उन पर रामदेव ने कहा कि वह उल्टे दिमाग के आदमी हैं, उनके पूर्वज भी देश विरोधी थे। बाबा रामदेव ने कहा कि owaisi मुसलमानों का ध्रुवीकरण रोकता है, जो मुसलमानों के पुरोधा बने हैं उनको उनसे छटका देता है। owaisi जितना उल्टा बोलता है उतना ही Modi जी को फायदा होता है। owaisi को ये कहते रहना चाहिए, owaisi अपना योगदान करते रहते हैं, Rahul Gandhi भी अपना योगदान करते रहते हैं। आज Modi जी की जो लोकप्रियता है उसमें उनका पुरुषार्थ तो है, लेकिन विपक्ष का योगदान भी है। यानी साफ तौर पर जैसा कि उन्होंने पहले भी कहा कि जिस तरीके के बयान ये देते हैं, जिस तरीके की चीज़ें वो करते हैं, जिस तरीके की बातें जो है ये करते हैं, इससे साफ तौर पर एक चीज़ जो समझ आती है वो ये आती है कि इनकी जो बयानबाजियां हैं, इनकी जो चीज़ें हैं, इनका जो बोलने का तरीका है, जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi के खिलाफ ये जहर उगलते हैं, इस सब का परिणाम यही है कि इन सब का फायदा जो है पूरी तरीके से BJP और प्रधानमंत्री Narendra Modi को जो है मिलता है, क्योंकि उनकी लोकप्रियता या उनका ग्राफ बढ़ाने के लिए चाहे जितना भी बयानबाजियां दी जाए, कितनी जितनी भी बातें कही जाए, जितनी भी चीज़ें इनके द्वारा आए, असलियत जो है वो बिल्कुल अलग और बिल्कुल हटकर है। सत्ता सम्मेलन के दौरान स्वामी रामदेव ने यह भी कहा कि विपक्ष उल्टा पुल्टा बोलता रहता है। ये बात उनको भी पता है कि विपक्ष की जो स्थिति है, किस तरीके की स्थिति है। उन्होंने कहा कि विपक्ष उल्टा पुल्टा बोलता रहेगा तो जरूर Modi जी के 400 सीटें आ जाएंगी, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने बहुत बार संसद में ये बात कही है कि इस बार 400 पार यानी 400 का जो टारगेट है उन्होंने रखा है। तो उन्होंने कहा जो अपने को धर्मनिरपेक्षता कहता है उससे ज्यादा मूर्ख विवेकी कोई नहीं हो सकता। वहीं सीएम नीतीश कुमार पर रामदेव ने कहा कि मैंने लालू जी से तेजस्वी और नीतीश कुमार को योग सिखाया, सबको योग करना चाहिए। लालू जी भी योग करते थे, लेकिन बीच बीच में उन्होंने उल्टा करना शुरू कर दिया। आजकल तेजस्वी अच्छा योग कर रहे हैं। वहीं Rahul Gandhi की bharat jodo nyay yatra को लेकर भी उन्होंने अपनी बात कही और Rahul Gandhi की bharat jodo nyay yatra का भी उन्होंने ये कहा कि Rahul Gandhi को लाभ मिला है। Congress नेता Rahul Gandhi पर स्वामी रामदेव ने कहा कि उनकी फिटनेस अच्छी है, लेकिन उन्हें राजनीतिक फिटनेस पर ध्यान देना चाहिए। दक्षिण से उत्तर की यात्रा का फायदा Congress को हुआ है। कर्नाटक में उनकी सरकार बनी है। वहीं काशी मथुरा मंदिर आंदोलन के लिए रामदेव ने कहा कि काशी मथुरा के लिए सभी मुसलमानों को खुद आगे आना चाहिए और कहना चाहिए कि रामकृष्ण हमारे वंशज है, मंदिर बना चाहिए। तो आप देखिए कि यहाँ पर काशी और मथुरा को लेकर जो है उन्होंने बड़े बयान दे दिया। उन्होंने काशी मथुरा को लेकर भी कहा कि ये सभी को कहना चाहिए, सभी मुसलमानों को जो है खुद से कहना चाहिए कि यह हमारे जो है वंशज है और इनके लिए जो है चीज़ें होनी चाहिए, इनके लिए जो चीज़ें हैं वो करनी चाहिए थी। यानी साफ तौर पर ये बहुत बड़ा बयान है काशी मथुरा को लेकर भी जो चीज़ें कह रही हैं, जो बयान जो दे रही हैं, उसे ये बात स्पष्ट है कि कहीं ना कहीं समय के साथ चीज़ें जो है होती जा रही है और कहीं ना कहीं इस तरीके की सिचुएशन, इस तरीके की अगर आप कहेंगे कि स्थिति उत्पन्न हो रही है जो कि कहीं ना कहीं कई सारे सरकारों को, कई सारी चीज़ों को कटघरे में लाकर खड़ा कर देती है कि आखिर इसका अस्तित्व क्या है। तो ये देखिए कि रामदेव बाबा जो हैं वो लगातार इस मामले को लेकर प्रतिक्रिया दे रही हैं। वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि विपक्ष जिस तरीके से चीज़ें कर रहा है, उन्होंने ये भी कहा कि 400 सीटें आएंगी, जो अपने धर्म का निरपेक्ष करता है उससे ज़्यादा मूर्ख विवेकी कोई नहीं हो सकता है। जो सनातन धर्म के खिलाफ बोल रहा है, चीज़ें कर रही है, उसके बाद भी उन्होंने कहा अब एक देश एक कानून की हम बात कर रही हैं, जैसे अभी हाल ही फिलहाल में अगर आप कहेंगे उत्तराखंड में ही एक देखने के लिए मिला यूसीसी यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है लेकर आया। इसके बाद कई सारे लोग थे जो खुश थे, कई सारे लोग थे जो इस पर राजनीति कर रहे थे, लेकिन रामदेव बाबा का मानना है कि एक देश और एक कानून होना ज़रूरी है। कुछ चीज़ें कानून के तहत जो है चलनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि पूरी तरीके से जब हम कहते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सबके लिए समान है, लॉ एंड ऑर्डर सबके लिए एक जैसा है, लॉ एंड ऑर्डर एक सबको एक तरीके से सर्व करता है, लेकिन अगर सबके क्राइटेरिया अलग होंगे, सबके अपने कानून होंगे, सब अपने हिसाब से चीज़ें करेंगे, तो आखिर कानून के सामने उनकी समानता आप कैसे देख सकते हैं। यानी साफ तौर पर अगर आप देखेंगे कई सारे मामले रहे, कई सारी चीज़ें हैं, कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पर कुछ लोगों का कहना था कि शरीयत के हिसाब से हमारे चीज़ें चलेगी, शरीयत के हिसाब से हमारा कानून चलेगा, हम शरीयत के कानून को मानते हैं, हम किसी और कानून को नहीं मानते। तो सवाल एक बहुत बड़ा है, क्वेश्चन मार्क बहुत बड़ा है कि अगर इस तरीके की मानसिकता रख के आगे बढ़ेंगे, अलग अलग राज्यों के अलग कानून होंगे तो फिर हम ये कैसे कह सकते हैं कि एक देश के अंदर एक कानून है और कानून के अंदर कानून सबके लिए समान है, क्योंकि जब समानता होगी ही नहीं, चीज़ें होगी ही नहीं, कानून एक होगा ही नहीं, तो आखिर आप इक्वालिटी और डिस्क्रिमिनेशन, इक्वालिटी देंगे कैसे और डिस्क्रिमिनेशन से बचाएंगे कैसे? तो ऐसे में उनका भी ये मानना है। वहीं owaisi को लेकर भी उन्होंने काफ़ी कुछ कहा है कि जितना वो बोलते हैं Modi जी को उतना फायदा हो जाता है। रामदेव बाबा ने भी owaisi की पार्टी को जो है बी पार्टी उन्होंने कह दिया कि ये BJP की बी पार्टी है, क्योंकि इनके हालात भी ऐसे ही हैं, ये BJP की बी पार्टी हो गई है और ये BJP के लिए जो है जितना ज़्यादा ख़राब बोलते हैं, जितना ज़्यादा गलत बोलते हैं, उतना ज़्यादा ये BJP का प्रचार करते हैं और आज के डेट में ये BJP का ही प्रचार जो है धड़ल्ले से कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं रामदेव बाबा ने काफ़ी सारी चीज़ें कही हैं, उन्होंने काफ़ी कुछ पर जो है बयान दिया। उन्होंने राम मंदिर का जिक्र करके राम मंदिर की बात जो है उन पर अपनी राय रखी है। काशी मथुरा को लेकर उन्होंने जो है अपनी बात कही है। Rahul Gandhi की यात्रा को लेकर उन्होंने अपनी बात कही है। विपक्ष जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi को टारगेट करता है, जिस तरीके की आपत्तिजनक बयान देता है, उसको लेकर भी उन्होंने प्रतिक्रिया दी है। और असदुद्दीन owaisi जैसे लोग जो ध्रुवीकरण करते हैं, जो आप कहेंगे कि वोट बैंक की राजनीति करते हैं, उसके ऊपर भी उन्होंने अपनी राय जो है रखी है। यानी साफ तौर पर रामदेव बाबा ने विपक्ष की बखिया तो उधेड़ी है, साथ ही साथ एक आईना भी विपक्ष को दिखाया है कि देखिए अगर आप इसी तरीके से चलते रहेंगे, इसी तरीके से गलत कहते रहेंगे, इसी तरीके से गालियां देते रहेंगे, तो जिसको आप गाली दे रहे हैं वो 400 सीटें पार कर जाएगा। तो ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि अब रामदेव बाबा द्वारा दिए गए बयानों पर विपक्ष के नेता या पक्ष के नेता द्वारा कोई बयान या रिएक्शन आता है कि नहीं, जिससे कि हम आपको बिल्कुल रखेंगे अपडेटेड। फिलहाल के लिए हमने आपको ये जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है, किस तरीके से योग गुरु रामदेव बाबा द्वारा कई सारे मुद्दों पर अपनी राय रखी गई है, बयान दिया गया है। और ऐसे में अब इस सब पूरे जो है मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर से जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।